दोस्तों, आज के भाग दौड़ की इस ज़िंदगी में Anxiety, Depression और Stress एकदम सामान्य सी बात हो गई है। Stress तनाव को कहते हैं, Anxiety चिंता को कहते हैं और Depression अवसाद को कहते हैं। लेकिन लोग इसमें फ़र्क को समझ नहीं पाते। तनाव क्या है, चिंता क्या है और Depression क्या है। आज के वीडियो में एक मिनट के अंदर मैं इसी बात को बता रहा हूँ। सबसे पहले आज के वक्त में जैसी हमारी लाइफ स्टाइल है, हर लोग या तो तनाव से ग्रस्त हैं या चिंता में हैं या फिर अवसाद, जिसे इंग्लिश में Depression कहते हैं, उससे ग्रस्त हैं और लोगों के लाइफ स्टाइल को यह प्रभावित कर रहा है। तो ये विषय हमें समझना है कि इसका मतलब क्या होता है। तो जो Stress झेल रहे हैं या Anxiety या Depression, तो इन तीनों में अगर हम फ़र्क समझ लेते हैं तो फिर उसका निदान, सॉल्यूशन भी आने लगता है। अब Stress की बात मैं करूंगा। Stress क्या है? और Stress को आसान भाषा में आप Tension कह सकते हैं। Stress या Tension या तनाव एक बात है। तो जब आप Stress में होते हैं, तनाव में होते हैं, तो आपका दिमाग नकारात्मक विचारों से प्रभावित होने लगता है। आप निगेटिव सोचने लगते हैं, आपका इमोशन निगेटिव हो जाता है और उसी ओर आपका मन भागता है। ये तनाव की अवस्था है, इसे Stress या Tension कह सकते हैं। तो ये इंपॉर्टेंट बात है समझना। दूसरी बात जो समझना है, किसी घटना या विचार के कारण आपको तनाव हो सकता है। किसी व्यक्ति के कारण के साथ ऐसा हो सकता है। कोई ऐसी घटना घटी या घटने की आशंका में तनाव हो जाए और आप Stress में आ जाएं, तो ये संभव है। और ज़्यादातर परिस्थितियों में ये चीज़ अपने आप ठीक भी हो हो जाता है। दूसरी बात जो Anxiety की बात है, Anxiety क्या है? तो ये चिंता, Anxiety को चिंता कहते हैं। अब यह चिंता एक विकार है, ये सामान्य तनाव नहीं है। जब तनाव लगातार होने लगता है तो वही तनाव Anxiety यानी चिंता में बदल जाती है। और जो व्यक्ति Anxiety लगातार तनाव हो रहा है तो Anxiety हो जाएगा। ऐसी स्थिति में व्यक्ति को घबराहट या बेचैनी होने लगता है। यह एक मानसिक विकार है, इसलिए जिसे चिंता को चिता भी कहा जाता है। अगर लॉन्ग टर्म तक चिंता रहती है तो व्यक्ति को मानसिक रूप से बहुत परेशान करती है।
अगला जो पॉइंट है, एंजाइटी में व्यक्ति को किसी भी चीज का डर सताने लगता है। व्यक्ति के दिल का धड़कन तेज हो जाएगा, पसीना आने लगेगा, ये सब एंजाइटी यानी चिंता का लक्षण है। अब कोई आने वाला है घर में, यह सोचकर उसका धड़कन तेज होने लगेगा और पसीना आने लगेगा, मन में यही बात होगा कि कैसे क्या होगा। यह चिंता है, ये एंजाइटी का लक्षण है। तो ये इंपॉर्टेंट बात है। दूसरी बात, एंजाइटी की समस्या क्षणिक होती है, हालांकि कुछ स्थितियों में इसका लॉन्ग टर्म प्रभाव हो सकता है, तो ये भी हमको ध्यान देना होता है। Depression क्या है? और Depression सामान्य तनाव नहीं है, Depression सामान्य चिंता नहीं है, इसे मानसिक अवसाद कहते हैं और यह गंभीर मेंटल डिसऑर्डर है Depression. और Depression हो जाने पर व्यक्ति को अनेक तरह की समस्याएं होने लगती है, पूरा शरीर का एक्टिविटी यानी दैनिक दिनचर्या प्रभावित होने लगता है। ये Depression जो है हाइट ऑफ Tension है, हाइट ऑफ Anxiety है, तो ये समझना है। और जो व्यक्ति Depression का शिकार होता है उसके मन में अक्सर निगेटिव विचार आएगा, आते रहता है निगेटिव विचार, तो ये इंपॉर्टेंट है। और Depression इस हद तक व्यक्ति को जीवन को पैरालाइज कर देता है कि सोचने समझने की क्षमता बहुत कम हो जाती है और ये व्यक्ति के लाइफ स्टाइल को बहुत बुरी तरह प्रभावित करता है। तो ये इंपॉर्टेंट बात है। और अगर Depression को सही समय रहते ठीक नहीं किया जाए तो व्यक्ति सुसाइड करने जैसे विचार उसके अंदर आने लगता है। अब चाहे तनाव तो आएगा जाएगा, समय बदला तनाव खत्म, Stress खत्म। चिंता मैनेज कर सकते हैं, योगा वगैरह के माध्यम से चिंता को मैनेज किया जाता है। आप योगा कीजिए, स्वस्थ कीजिए, ये सब हो सकता है। लेकिन सवाल है कि जब Depression हो जाएगा तो आपको डॉक्टर से सलाह लेना पड़ता है और डॉक्टर के दवा के साथ साथ आप जो है उसको योगा का सहारा ले सकते हैं और इसके माध्यम से ठीक कर सकते हैं। तो कुल मिलाकर यही तीन समस्याएं, Depression जिसे मानसिक अवसाद कहते हैं, Stress जिसे तनाव कहते हैं, सॉरी Stress जिसे तनाव कहते हैं, और Anxiety यानी चिंता। तो ये तीनों में फर्क है। तनाव को आप मैनेज कर सकते हैं, समटाइम तो तनाव अच्छी भी बात है, बेटर परफॉर्मेंस के लिए आपको प्रेरित करती है। चिंता आती है जाती है, लेकिन अगर चिंता आई और गई नहीं तो इसका अंतिम रिजल्ट होगा Depression, फिर आपको न्यूरो डॉक्टर से संपर्क करना पड़ता है। तो योगा के माध्यम से और प्रार्थना वगैरह के माध्यम से भगवान के शरण में रहकर इस सब समस्याओं का समाधान किया जा सकता है। बहुत बहुत धन्यवाद।